नमस्कार मित्रों, मैं Avinash Ranjan Gupta आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम व्याकरण पाठ के अंतर्गत चर्चा करने जा रहे हैं वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद क्या होता है, वर्ण विच्छेद क्यों किया जाता है, वर्ण विच्छेद से क्या लाभ हो सकता है और वर्ण विच्छेद करने की प्रक्रिया क्या है, इन सभी बिंदुओं पर हम विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं। आप इस वीडियो को जरूर देखें।
वर्ण क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई, स्मॉलेस्ट यूनिट, जिसके और टुकड़े न किए जा सके उसे वर्ण कहते हैं। जैसे पानी, ये शब्द चार वर्णों के मेल से बना है, प प्लस आ प्लस न प्लस ई, पानी। इन चारों वर्णों के और टुकड़े संभव नहीं है, अर्थात प, आ, न, ई, ये वर्ण है। वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? वर्ण दो प्रकार के होते हैं। पहला स्वर वर्ण, जिसे अंग्रेजी में वावल्स कहते हैं, और दूसरा व्यंजन वर्ण, जिसे अंग्रेजी में कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। स्वर और व्यंजन में क्या अंतर है? व्यंजन वर्ण स्वरों की मदद से उच्चारित होते हैं, जैसे क से लेकर ज्ञ तक सभी व्यंजन वर्णों में अ की ध्वनि निहित है। दूसरा अंतर यह है कि स्वरों का उच्चारण आप लंबे समय तक कर सकते हैं, जैसे अ, आ, ई, परंतु व्यंजन वर्णों का नहीं। जैसे अगर आप व्यंजन वर्णों का उच्चारण लंबे समय तक करना चाहेंगे तो आपको रिपीटेशन अर्थात पुनर् पुनर्बार उच्चारण करना पड़ेगा, जैसे क क क क क। इससे यह पता चल जाता है कि स्वर वर्ण व्यंजन वर्णों के उच्चारण में सहायक होते हैं। स्वर सहित और स्वर रहित व्यंजन क्या हैं? जिन वर्णों में अ की ध्वनि निहित होती है उसे स्वर सहित व्यंजन कहते हैं, और जिनमें स्वर अर्थात अ की ध्वनि नहीं होती उन्हें स्वर रहित व्यंजन कहते हैं। स स्वर सहित और श स्वर रहित व्यंजन है। टेढ़ी रेखा का वह चिन्ह जो व्यंजन के नीचे लगा है उसे हल का चिन्ह कहते हैं। इसके लग जाने से व्यंजन अर्थात कॉन्सोनेंट्स शुद्ध व्यंजन कहलाता है। हलंत क्या होता है? हल प्लस अंत।
हलंत अर्थात वे शब्द जो हल चिन्ह पर समाप्त होते हैं, जैसे अर्थात, निर, दैवात इत्यादि। वर्ण विच्छेद क्या है? वर्ण विच्छेद यानी वर्णों का विच्छेद। शब्द का प्रत्येक वर्ण किस व्यंजन और स्वर से मिलकर बना है, उन्हें क्रमानुसार बताना ही वर्ण विच्छेद कहलाता है। सामान्य वर्ण विच्छेद। बारिश, ब युक्त आ युक्त र युक्त ई युक्त तालव्य श युक्त अ। दरवाजा, द युक्त अ युक्त र युक्त अ युक्त व युक्त आ युक्त ज युक्त आ, दरवाजा। नदी, न युक्त अ युक्त द युक्त ई। किताब, क युक्त ई युक्त त युक्त आ युक्त ब युक्त अ, किताब। आकाश, आ युक्त क युक्त आ युक्त स युक्त अ, आकाश। नुक्ता युक्त शब्दों का वर्ण विच्छेद। नुक्ता वाले शब्द भारत के मूल शब्द नहीं होते हैं, ये अरबी फारसी वाले शब्द होते हैं। जैसे बाजार, ब युक्त आ युक्त ज, नुक्ता वाले ज का प्रयोग यहाँ होगा, युक्त आ युक्त र युक्त अ। कमर, इस शब्द का अर्थ हुआ चांद, क्योंकि इसमें क के नीचे नुक्ता लगा है और जिस क में नुक्ता नहीं होगा उसका अर्थ वेस्ट अर्थात कमर। क युक्त अ युक्त म युक्त अ युक्त र युक्त अ। तरफ, त युक्त अ युक्त र युक्त अ युक्त फ युक्त अ, तरफ। खुदा, ये खुदा का मतलब अल्लाह, और जिस खुदा में नुक्ता ना हो वो खुदा अर्थात खुदाई की गई जमीन। ख युक्त उ युक्त द युक्त आ। बाघ, ब युक्त आ युक्त ग युक्त अ, बाग अर्थात बगीचा। र युक्त शब्दों का वर्ण विच्छेद। ऐसे वर्ण विच्छेद थोड़े कठिन प्रतीत होते हैं, परंतु वास्तव में होते नहीं हैं। इनका ज्ञान अगर हमें हो जाए तो हम ऐसे वर्ण विच्छेद भी बहुत आसानी से कर सकते हैं और इससे जुड़ा वीडियोस मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है। आप र के विभिन्न रूपों का प्रयोग अगर देख लें, समझ लें, तो आपको ऐसे शब्दों का वर्ण विच्छेद करने में कोई भी समस्या नहीं होगी। क्रम, क युक्त र युक्त अ, ये हुआ क्र म युक्त अ, क्रम। आशीर्वाद, आ युक्त तालव्य श युक्त ई युक्त र युक्त व युक्त आ, आशीर्वाद युक्त द युक्त अ, आशीर्वाद। प्रार्थना, प युक्त र युक्त आ, प्रा, र युक्त थ युक्त अ युक्त न युक्त आ, प्रार्थना। सूर्य, स युक्त उ युक्त र युक्त य युक्त अ, सूर्य। उत्तीर्ण, द्वितीय त का प्रयोग है, एक त आधा है और फिर पूरा तह अर्थात पास हो जाना या पास। उ युक्त त युक्त त युक्त ई युक्त र युक्त अण युक्त अ, उत्तीर्ण। विशिष्ट र वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। वर्ण्य, व युक्त अ युक्त र युक्त अण युक्त य युक्त अ, वर्ण्य। यहाँ आप ये अवश्य जानिए कि य के ऊपर लगने वाला रेफ व के बाद का र है, चूंकि रेफ कभी भी आधे व्यंजन वर्ण पर नहीं लगता, इसीलिए उसके बाद आए पूर्ण व्यंजन पर ये लगा है। यहाँ वर्ण्य तो व, उसके बाद र, उसके बाद आधा अण, उसके बाद य, इसीलिए व युक्त अ युक्त र युक्त अण युक्त य युक्त अ। अर्घ्य, ठीक ऐसा ही अ युक्त र युक्त घ युक्त य युक्त अ, अर्घ्य। अंतर्ध्वनि, अ युक्त न युक्त त युक्त अ युक्त र, अंतर। अब ध्वनि कर देंगे, ध युक्त व युक्त अ युक्त न युक्त इ, अंतर्ध्वनि। वर्त्स्य, ये हिंदी में एकमात्र ऐसा शब्द है जिसमें र दो आधे व्यंजन वर्णों को पार करने के बाद य के ऊपर आया है। व युक्त र युक्त त युक्त स युक्त य युक्त अ, वर्त्स्य।
आर्द्र, आ युक्त र युक्त द युक्त र युक्त अ, आर्द्र। ह्रद, ह युक्त र युक्त अ युक्त द युक्त अ, ह्रद। ह्रद ह में नीचे पदेन का प्रयोग हुआ है, यहाँ री का प्रयोग नहीं हुआ है, नीचे पदेन का प्रयोग है। और ह्रद का मतलब झील या लेक होता है। रू और रू वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। आपको यहाँ ध्यान देने की ज़रूरत है कि र एकमात्र ऐसा व्यंजन वर्ण है जिसमें उ या ऊ की मात्रा उसके पैर में ना लगकर उसके पेट में लगती है। और जब र में उ अर्थात छोटा उ या ह्रस्व लगता है, उसके पेट से एक टेढ़ी रेखा नीचे की ओर आती है। और जब र में बड़े ऊ की मात्रा का प्रयोग होता है तो उसके पेट से पहले एक लकीर और उसके बाद एक घूमी हुई लकीर नीचे की ओर आती है। उदाहरण के लिए रुद्र, र प्लस उ प्लस द प्लस र प्लस अ, रुद्र। रुचि, र प्लस उ प्लस च प्लस ई, रुचि। पुरुष, प प्लस उ प्लस र प्लस उ प्लस स प्लस अ, पुरुष। रूप, इसमें र में बड़े ऊ का प्रयोग है, दीर्घ ऊ का प्रयोग है, र प्लस उ प्लस प प्लस अ। और अमरूद, इसमें भी र में दीर्घ ऊ का प्रयोग है, इसीलिए अ युक्त म युक्त र युक्त उ युक्त द युक्त अ। संयुक्त व्यंजन वर्णों वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। संयुक्त व्यंजन वर्ण चार ही हैं, क्ष, त्र, ज्ञ और स्र। क्ष क युक्त स युक्त अ, त्र त युक्त र युक्त अ, ज्ञ ज युक्त य युक्त अ, स्र स युक्त र युक्त अ। क्ष क्षमा, क युक्त श युक्त अ युक्त म युक्त आ, शिक्षा। स युक्त इ युक्त क युक्त स युक्त आ, शिक्षा। त्रिभुज, त युक्त र युक्त इ युक्त भ युक्त उ युक्त ज युक्त अ। ज्ञ यज्ञ, य युक्त अ य ज्ञ, ज युक्त ञ युक्त अ, यज्ञ। और ज्ञान, ज युक्त य युक्त आ युक्त न युक्त अ, ज्ञान। स्र श्रोता, तालव्य स युक्त र युक्त ओ, श्रो, त युक्त आ, श्रोता। श्रुति, स युक्त र युक्त उ, श्रु, त युक्त इ, श्रुति। अनुस्वार वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। अगर आपको अनुस्वार और अनुनासिक से संबंधित आ, किसी भी तरह की कोई भी डाउट है तो आप इससे भी जुड़े हुए वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप उसे देखकर अपने संशय को दूर कर सकते हैं। अनुस्वार वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। गंगा, ग युक्त अ युक्त अंग युक्त ग युक्त आ, गंगा। कंचन, क युक्त अ युक्त य युक्त च युक्त अ युक्त न युक्त अ, कंचन। इंटर, ई युक्त अण युक्त ट युक्त अ युक्त र युक्त अ, इंटर। मंदिर, म युक्त अ युक्त न युक्त द युक्त इ युक्त र युक्त अ, मंदिर। संभव, स युक्त अ युक्त म युक्त भ युक्त अ युक्त व युक्त अ, संभव। अनुनासिक वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। अनुनासिक अर्थात चंद्रबिंदु वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। आंसू, इसमें आ के ऊपर ही चंद्रबिंदी लग जाएगी, आ युक्त स युक्त उ, हंसना। ह युक्त अ, आ के ऊपर चंद्रबिंदी, स युक्त अ युक्त न युक्त आ, नदियाँ, न युक्त अ युक्त द युक्त इ युक्त य युक्त आ, नदियाँ। कथाएं, क युक्त अ युक्त थ युक्त आ युक्त ए, और किताबें, क युक्त इ युक्त त युक्त आ युक्त ब युक्त ए, किताबें। ऋ वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। ऋ की मात्रा इस तरह की होती है। ऋषि, ऋ युक्त मूर्धन्य श युक्त इ, ऋषि। हृदय, ह युक्त ऋ युक्त द युक्त अ युक्त य युक्त अ, हृदय। दृष्टि, द युक्त ऋ युक्त मूर्धन्य श युक्त ट युक्त इ, पृथक, प युक्त ऋ युक्त थ युक्त अ युक्त क युक्त अ, कृष्ण, क युक्त ऋ युक्त श युक्त अण युक्त अ।
जनता के अंदर असंतोष फैल गया। जनता के अंदर या जनता में? जी हाँ, जनता में असंतोष फैल गया। गरम गाय का दूध पीना चाहिए। गरम गाय, गाय गरम होती है, गाय का गरम दूध पीना चाहिए। पदक्रम संबंधी अशुद्धियाँ। पिताजी की चाय चूल्हे पर रखी हुई है। पिताजी की चाय ना, पिताजी के लिए चाय। चाय पिताजी की नहीं है, लेकिन पिताजी के लिए चाय है, इसलिए पिताजी के लिए चाय चूल्हे पर रखी हुई है। रोटियां अच्छे से नहीं सिझाई गई हैं। शब्द ज्ञान संबंधी अशुद्धियाँ। रोटियां सिझाई नहीं जाती हैं, रोटियां सेंकी जाती है, इसीलिए रोटियां अच्छे से नहीं सेकी गई हैं। मैं आगे साल दिल्ली गया था। आगे साल अर्थात आने वाले सालों में, नेक्स्ट ईयर। लेकिन क्रिया का प्रयोग तो भूतकाल है, अर्थात वो कहना चाहता है कि मैं पिछले साल दिल्ली गया था, आगे साल तो अभी तक आया ही नहीं है, इसीलिए यहाँ होगा मैं आगे साल दिल्ली जाऊंगा।